हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो सेशन में जो है हम बात करने वाले हैं भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 के बारे में, ठीक है। तो इसकी जो भी बेसिक पॉइंट्स होंगे सभी को देखेंगे, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो इम्पोर्टेंट होंगे उनको भी डिस्कस करने वाले हैं। आप जैसा कि आप सभी लोगों को पता होगा कि अभी जो कुछ कानून है, ठीक है, जैसे भारतीय दंड संहिता, भारतीय जो है साक्ष्य अधिनियम और दंड प्रक्रिया संहिता, इन सभी को जो है प्रावधानों में संशोधित करके, परिवर्तित करके जो है उनके एक उनके नामों में परिवर्तन किया गया और उनको जो है भारतीय न्याय संहिता, भारतीय न्याय प्रक्रिया संहिता और साक्ष्य संहिता का रूप दे दिया गया है। तो अभी फ़िलहाल में क्या है कि कुछ स्टेट्स में जो है, एक दो स्टेट्स में अभी लागू हैं। वैसे जो एग्ज़ाम होंगे वो सभी जो है ये इन इन्हीं सबों से पूछे जाएंगे और ये दोनों भी पता होने चाहिए, ठीक है। अब देखो, अब थोड़ा सा एक ये हो गया कि नया वाला सेक्शन में जो जिस प्रावधान को पूछेगा, जिस सेक्शन को पूछेगा, तो न्यू में कौन सा सेक्शन है और पुराने में पहले क्या था। तो वैसे हमको वैसे भी पुराना वाला पढ़ना है, लेकिन अभी कुछ ऐसे स्टेट्स हैं जैसे राजस्थान एपीयू का ही ले लो, तो वहाँ पे भी पुराना ही सिलेबस से जो है एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बहुत सारे स्टेट्स हैं जब भी अभी पुराने ही जो है एक्ट से ही पूछे जाएंगे, तो इसमें बहुत ज़्यादा वो नहीं करना है, हमको दोनों पढ़ना है, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको दिमाग में एकदम क्लियर रखना है। अब स्टार्ट करते हैं। देखो, ये जो भारतीय साक्ष्य अधिनियम है वो 1872 का है, यानी कि संविधान के पूर्व, यानी कि जब संविधान लागू नहीं हुआ था उससे पूर्व की विधियां हैं। लेकिन जब लागू हो गया, ठीक है, तो कोई ऐसा आर्टिकल है जो संविधान की पूर्व विधियों को जो है अभी भी लागू होने के लिए मान्यता प्रदान करता है। बहुत सारी तो ऐसी विधियां हैं कि जो उनको रिपील्ड कर दिया गया, हटा दिया गया, धराशायी कर दिया गया, ठीक है। लेकिन अभी भी कुछ ऐसी लॉ हैं, कुछ ऐसे एक्ट हैं जो अभी भी संविधान के लागू होने के बाद भी लागू हैं, ठीक है। उनमें से कुछ जैसे भारतीय साक्ष्य अधिनियम अभी फिलहाल में तो चेंज हो गया, लेकिन यहाँ देखो कॉन्ट्रैक्ट की एक्ट की बात ले लो, ठीक है, वो तो नहीं हटाया गया, लेकिन वो भी जो है संविधान पूर्व की विधियां हैं, ठीक है। तो कुछ ऐसे कोई ऐसा आर्टिकल है जो इसको ये भाई मान्यता प्रदान करता है कि हाँ ठीक है, अभी इसके बाद भी लागू होगा। तो एक आर्टिकल है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जिसको हम बोलते हैं आर्टिकल 372, ठीक है, तो ये मान्यता प्रदान करता है। तो बस इतना ही याद रखना, एक दो बार क्वेश्चन पूछा गया है कि संविधान पूर्व की विधियों को जो है लागू होने के लिए जो है मान्यता प्रदान कौन करता है, तो वो आर्टिकल 372 ही जो है मान्यता प्रदान करता है। अब थोड़ी सी यहाँ देख लेते हैं इनेक्टेड लॉ की, अधिनियमित विधि की, तो वो दो तरह की होती है कि मौलिक विधि होती है जिसे सारवान विधि भी कहते हो, सब्सटेंटिव लॉ, दूसरी प्रक्रियात्मक विधि जिसे प्रोसीजर लॉ कहते हो। और प्रोसीजर लॉ जब भी होता है तो उसमें दो चीज़ों की जरूरत होती है प्रोसीजर के लिए। पहली बात तो प्लीडिंग हो, अभिवचन हो, ठीक है, और चूंकि प्रोसीजर की भी बात करता हो, और उस प्रोसीजर को जो है कन्वे करने के लिए जो है law of evidence की ज़रूरत पड़ती है, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाता है law of evidence यहाँ पे। अच्छा, इसके साथ ही साथ कुछ चीज़ें और भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। तो इसमें क्या है ना कि देखो, जो भारतीय साक्ष्य अधिनियम है वो क्या है, इसकी निर्माण तिथि की पहले बात करते हैं, कब ये बना था, ठीक है। ये 15 मार्च को बना था, ठीक है, 15 मार्च 1872 को, ठीक है। तो 15 मार्च 1872 एकदम रट जाना, निर्माण तिथि इसकी है। देखो, निर्माण तिथि अलग चीज होती है और लागू होने की तिथि अलग चीज होती है। भाई बन गया, अभी लागू नहीं है, तो जो बनने वाला जो डेट है वो 15 मार्च को है और लागू होने वाला जो डेट है वो 1 सितंबर को है, बस इतना ही है। 15 मार्च 1872 को जो है निर्माण तिथि हुई, यानी कि बन गया, और 1 सितंबर 1872 को जो है इसे परिवर्तन कर दिया गया, यानी कि लागू कर दिया गया, इन्फोर्समेंट कर सकते हो। तो कुल इसमें अगर हम बात करें टोटल सेक्शन की तो 167 इसमें सेक्शन है, ठीक है। टोटल चैप्टर की बात करें तो टोटल चैप्टर 11 है, ठीक है। अब इस टोटल चैप्टर में हम एक और चीज बात करते हैं, कई बार क्वेश्चन पूछा गया है कि सबसे छोटा जो चैप्टर है वो कौन सा है, तो सबसे छोटा चैप्टर जो है चैप्टर 11 है, और सबसे बड़ा अगर चैप्टर की बात करते हैं तो ये जो है चैप्टर 2 है। चैप्टर 11 में केवल एक ही सेक्शन है, सेक्शन 167, ठीक है, तो इसलिए इसे छोटा कहा गया, ठीक है। अच्छा, और भी चीज देख लेते हैं। अगर हम बात करें, पहला एक और क्वेश्चन बनता है ना कि प्रथम संशोधन कब हुआ, ठीक है, तो पहला संशोधन हम देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, देखो जो है आईपीसी में तो पहला संशोधन 1870 में हुआ था और सीआरपीसी में 1970 जो है 8 में हुआ था, ठीक है। तो इसमें कब जो है संशोधन देखने को मिला है, तो सबसे पहले जो है संशोधन यहाँ पे अगर हम बात करें तो 1938 में हुआ, ठीक है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम में जो संशोधन हुआ 1938 में, जो शेड्यूल 2 है यानी कि अनुसूची 2 और जो है 3, ठीक है, अनुसूची 2 और 3 को जो है निरसित कर दिया गया। उसके बाद टोटल अगर हम बात करें तो टोटल इसमें 10 अमेंडमेंट हुए। कभी मैं इसका अमेंडमेंट वाला वीडियो बना दूंगा, ठीक है, तो उसको कवर कर लूंगा। बस अभी इतना समझो कि टोटल 10 अमेंडमेंट हुए हैं। पहला अमेंडमेंट 1938 में हुआ था, सेक्शन 2 का शेड्यूल 3 को जो है निरसित कर दिया गया, रिपील कर दिया गया, ठीक है। I hope ये चीजें आपको क्लियर हो चुकी होंगी। अब हम थोड़ी सी इसकी स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं, यानी कि जो एक्ट है उसमें क्या क्या चीजें, कितने चैप्टर हैं, कैसे कैसे क्या क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले भाग 1 में तथ्यों की सुसंगतता के बारे में बात करता है। इसमें जो है टोटल आप देख सकते हो यहाँ पे 3 चैप्टर यहाँ पे हैं। पहला प्रारंभिक 1 से 4 तक है, दूसरा अध्याय में तथ्यों की सुसंगति के विषय में छः पाँच से पचपन, बहुत ही बड़ा ये चैप्टर है, देखो पांच सेक्शन 5 से लेके 55 कवर कर रहा है, ठीक है। और अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पे थर्ड नंबर चैप्टर के ऐसे तथ्य जिन्हें साबित करने की आवश्यकता नहीं होती है 56 से लेकर के 58 तक यहाँ पे हैं। अब दूसरे नंबर की हम बात करते हैं, यानी भाग दो जो सबूत के विषय में है, वो अध्याय चार, अध्याय पाँच, अध्याय छः, ठीक है, इसमें आते हैं, जिसमें मौखिक साक्ष्य के विषय में सेक्शन 59 से 60, दस्तावेजी दस्तावेजी साक्ष्य के विषय में 61 से लेकर के 90 ए, दस्तावेजी साक्ष्य द्वारा मौखिक साक्ष्य के विषय में अपवर्जन के लिए 91 टू 100, ठीक है। और चैप्टर थ्री में टोटल जो है कितने हैं, पाँच जो है चैप्टर हैं। सबूत के भार के विषय में, विबंध के विषय में चैप्टर एट है। तो देखो ये कुछ चैप्टर ही सीधे डायरेक्ट पूछ लिए जाते हैं, ठीक है। तो विबंध वाला चैप्टर, सबूत का भार वाला चैप्टर, ये दोनों इंपॉर्टेंट है। उसके बाद चैप्टर टेन जो है साक्ष्यों की परीक्षा के विषय में, चैप्टर इलेवन जो है साक्ष्य के अनुतो अनुचित ग्रहण और अग्रहण के विषय में। उसके बाद जो है अगर हम देखिए स्ट्रक्चर ऑफ द, तो ये चीज़ तो सेम ही लिखा हुआ है, है ना। तो वैसे हमने बता दिया कि टोटल इलेवन चैप्टर ही हैं इसके पास, ठीक है। और इस इलेवन चैप्टर में जो है आ, ये चीज़ें पढ़ना है हमको, ठीक है। ये आई होप ये चीज़ें आपको समझ में आ। दूसरी बात एक और चीज़ देख लो कि अगर क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि नेचर जो है इसका क्या है, यानी कि एविडेंस का नेचर क्या है, तो बिल्कुल बेझिझक जो है आपको बताना है लेक्स फोरी। लेक्स फोरी जो है इसका क्या है, इसका नेचर है, ठीक है। आई होप ये चीज़ें आपको क्लियर हुई होंगी, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thank you so much.